Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BYJU'S Assam T20 की, जो कि मैच होगा यहाँ पर Barak Brave Hearts versus Kaziranga Heroes के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पीछे रिपोर्ट देख लेते एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से E C S T ten के वीडियोस मिल जाएंगे, इसके साथ साथ आपको यहाँ से I C C summer T twenty के वीडियोस मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाला है। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। बात करें इस मैच की तो ये मैच सुबह में आठ बजकर तीस मिनट पर अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ से बैटिंग के लिए काफी अच्छी पिच है, रन अच्छे बनते हैं, लेकिन कभी-कभी टीम कॉलेप्स वगैरह भी करवा लेती है। 61 में भी ऑल आउट हुई है टीम इसी ग्राउंड के ऊपर, तो यहाँ से कभी-कभी टीम कॉलेप्स भी करवा सकती है, लेकिन फिर भी एक अच्छा डिसेंट स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेजिंग अकाउंट में अभी तक पहले बैटिंग करने वाली टीम को थोड़ा सा एडवांटेज है, लेकिन पिछले कुछ मैचेस के अंदर चेजिंग करने वाली टीम भी आसानी से जीत रही है। हालांकि ये कुछ आंकड़े इतने मायने नहीं रखेंगे, लेकिन इसके बावजूद यहाँ से टीम टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम BHB, जहां पर 5 मैच खेली, 4 जीती, एक ही मैच अभी तक हारी है। ओपनिंग की बात की जाए तो यहाँ से बिप्लब साइकिया और यहाँ से राहुल हजारिका दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और इंपॉर्टेंस की बात करें तो राहुल हजारिका वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इवन यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए राहुल हजारिका बेस्ट पिक है। पिछली तीनों ही मैचेस की बात करूँ तो ऐसे 2 मैच के अंदर 50 प्लस और लास्ट मैच के अंदर करीबन 50-50 का तो स्कोर किया हुआ है, 45 रन किए थे। और बाई प्लस साइकिया की बात करूँ तो बैटिंग के साथ है ऐसे अच्छी खासी गेंदबाजी भी करवा लेते हैं। हालांकि विकेट उनको अभी तक एक भी मैच के अंदर मिला नहीं है, तो इनको थोड़ा सा डिफरेंस में ट्राई करेगा। हालांकि बैटिंग सेक्शन से एक सेफ पिक भी आपके लिए हो सकती है। अ, शुभम मंडल पिछले कुछ मैचेस के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, बैटिंग सेक्शन से एक आप, आपके लिए अच्छी चॉइस बनेगी। अ, सिद्धार्थ बरुआ की बात करें तो वैसे बॉलर्स काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ से इनकंसिस्टेंट प्लेयर्स कभी-कभी एक ओवर्स करवाता है, कभी-कभी दो ओवर्स करवाता है, कभी-कभी 4 ओवर्स पूरी करवा लेता है, तो इनकंसिस्टेंट है। लेकिन इसके बावजूद इनको लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से ज़्यादातर पब्लिक की ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रह-, रहती है यहाँ से सिद्धार्थ बरुआ, तो इसके लिए इनको तो लेके जाना ही पड़ेगा।
<laughs> बात करें ऐसे अभिजीत सिंह सिद्धू की, तो इनकंसिस्टेंट प्लेयर है। हालांकि लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से भी यहाँ से ठीक ठाक यहाँ से ऊपर से भेजा गया, लेकिन इसके बावजूद बैटिंग से भी कुछ नहीं किया, थोड़े से इनकंसिस्टेंट है। तो I think मुझे लगता है तब तक के लिए आप इनकी जगह पर किसी और बॉलर्स को ले सकते हो। लेकिन आपको बता दूं कि ओवरऑल सात मैच के अंदर सोलह विकेट उन्होंने लास्ट सीजन के अंदर निकाली थी। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, कभी भी यहाँ से अपने जो परफॉर्मेंस से सामने वाली टीम को ढेर कर सकता है। इनके ऊपर आपको डिफरेंस में इनके ऊपर भरोसा करना है। बाकी स्मॉल लीग के लिए अभी के लिए मैं शायद इनको सजेस्ट ना करूँ। D Rabha very important pick रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर हमारे वाइस कैप्टन थे, जहां पर उन्होंने पांच विकेट निकाली। एक बार फिर से भी हमारे कैप्टन या वाइस कैप्टन रहेंगे। अभी तक आप देख सकते हो पूरी टूर्नामेंट में दो तीन पांच विकेट निकाली, एक विकेट सिर्फ एक ही बार मिले, विकेटलेस एक भी मैच के अंदर नहीं रहा। काफी जबरदस्त फॉर्म में एज अ प्लेयर के साथ ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए सबसे बेहतर पिक ऐसे डी रबा इस टीम से रहने वाले हैं। आयुष अग्रवाल ओके ओके रहेंगे, लेकिन अगर विकेट कीपिंग सेक्शन से और चॉइस ना मिले तो ऐसे इनको लेके जा सकते हो। लेकिन I think मुझे नहीं लगता कि इनको लेके जाने का कोई मतलब बनता है। काफ़ी और नीचे बैटिंग करवाते हैं। मोहम्मद कैफ बैटिंग के साथ साथ ओवर्स वगैरह कभी कभी करवा सकते हैं, वो कभी कभी करवा सकते हैं, लेकिन बाकी अभी के लिए स्मॉल लीग में लेके जाना काफ़ी रिस्की है। के महाजन ने लास्ट मैच के अंदर एक बार वापस कमबैक करते हुए दो विकेट निकाली। इससे पहले पहली मैच खेले थे जब तहाँ पर चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिली थी, लेकिन आगे भी आपको चार ओवर्स पूरी करवाते हुए नजर आएंगे। एज अ प्लेयर इनके ऊपर एक टाइम आप भरोसा कर सकते हो। सिद्धार्थ शर्मा की बात करो तो ओके ओके रहेंगे, इनको आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। रिदीप डेका को आप लोग डिफरेंस में जरूर ट्राई करें। लास्ट मैच के अंदर भी मैंने यहाँ से आपको पूरा सजेशन दिया था कि इस भाई साहब के ऊपर आपको पूरा रिस्क लेना है, और हुआ भी। लास्ट मैच के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया उन्होंने। स्टार्टिंग ओवर्स की बात की जाए तो के महाजन के साथ ऐसे बी साई किया और डेथ ओवर्स में डी रबा के साथ ऐसे एच डेका डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। बाकी बात करूँ यहाँ से बेंच की, तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है भाई, क्योंकि अपडेट वगैरह आपको वहीं पर मिलती रहती है। यहाँ से बात करते हैं हम लोग ऐसे टीम के ए एच की, तो छः मैच खेली जहाँ से दो मैच जीती है, चार मैच हारती हुई आ रही है। ओपनिंग की बात की जाए तो ऐसे जीतू अली और यहाँ से निहार नरा दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। देखो Jitu Ali out of form चल रहे हैं, बाकी ओवरऑल प्लेयर अच्छा है, लेकिन अभी इनका फॉर्म बिल्कुल नहीं, तो स्मॉल लीग के लिए मैं प्रीफर नहीं करता। हालांकि आप लोग इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो। करीबन बत्तीस के एवरेज से पैंतीस मैच के अंदर एक हज़ार इकतीस रन, साथ में बत्तीस विकेट निकाले हो, तो इनके ऊपर आप एक, एक टाइम भरोसा कर सकते हो। इनको डिफरेंस में ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। बाकी निहार नरा बैटिंग सेक्शन से भाई ठीक ठाक चॉइस है, आई I think ठीक ठाक पॉइंट्स दे देता है, तो ऐसे निहार नरा इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनको जरूर लेके जाएंगे। यहाँ से रोमारियो शर्मा एक अच्छी पिक है, लास्ट मैच के अंदर तीन रन पे आउट हो गए, लेकिन इससे पहले इनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा, तो इनके ऊपर पूरा भरोसा करेंगे, एक बार फिर से इनको लेके जाएंगे। या क्या आकाश सेन गुप्ता भी एज अ प्लेयर के साथ ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस है, इनको जरूर ट्राई कर सकते हो आप लोग एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर भी। बाकी निहार डेका ओके ओके रहेंगे, नीचे खेले थोड़े, इससे पहले थोड़े से ऊपर भी खेलते थे, तो निहार नरा को अभी के लिए हम लेके नहीं जाएंगे। कुणाल शर्मा साइकिया रिस्की रहेंगे, लेकिन ये भाई साहब भी आपको दिखेंगे कहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से, कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो इनके ऊपर भरोसा करके इनको लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी Roshan Alam very important pick रहेंगे एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बढ़िया चॉइस है, इनको जरूर ट्राई करेगा अपनी टीम के अंदर।
कुणाल शर्मा की बात करो तो ठीक ठाक चॉइस है, यहाँ से नौ मैच के अंदर तेरह विकेट और कभी कभी विकेट निकाल भी लेते हैं तो इनको डिफरेंस में ट्राई करेगा। स्मॉल लीग के लिए शायद यहाँ से थोड़े से रिस्क हो सकते हैं, हालाँकि विकेट निकाल रहे हैं तो चलो भाई लेके जाते हैं स्मॉल लीग के अंदर, लेकिन one of the my favourite player ऐसे प्रीति श्रेय, मैं इनको जरूर अपनी टीम के अंदर शामिल करता हूँ। भाई ये बंदा हमेशा मेरी टीम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो एक बार फिर से यहाँ से प्रीति श्री को हमारी टीम के अंदर जरूर मैं लेके जाऊँगा। लास्ट मैच के अंदर विकेट ले चले, लेकिन इससे पहले चार मैच के अंदर लगातार विकेट निकाली थी, तो इनको जरूर लेके जाएंगे। बाकी ऐसे जियाद जमान ओके ओके रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। यहाँ से भार्गव लहकर, देखो इनको जरूर ट्राई करिएगा। I think अभी लेके जाने का इनका टाइम आ गया है, क्योंकि भाई साहब यहाँ से डेथ ओवर्स में कंटिन्यूसली ओवर्स कर रहा है, साथ में चार ओवर्स पूरी कर रहा है, सॉरी तीन तीन ओवर्स दोनों मैच के अंदर की और दोनों ही मैच के अंदर यहाँ से विकेट निकाले, तो यहाँ से एज अ प्लेयर इनको जरूर ट्राई करेंगे हम ऐसे <clears throat> भार्गव लहकर को। स्टार्टिंग में ऐसे ए शैन गुप्ता के साथ ऐसे पी रे और डेथ ओवर्स में ऐसे बी लहकर और ऐसे आर आलम डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। तो इन दोनों में से बात करो तो ऐसे आर आलम, पी रे, ए शैन गुप्ता, लहकर, ये चारों ही बॉलर्स को लेके जाएंगे और चारों ही बॉलर्स मेरी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बात करिए ऐसे बेंच की, तो बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो के शाई के हमारी टीम के अंदर रहेंगे, क्योंकि वैसे देखो बैटिंग से इतना कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन इनका, इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर है अग्रवाल से। एस तमूली तो खेलते नहीं है, बाकी अग्रवाल का अग्रवाल से थोड़े से ऊपर खेलते हैं के साई के। इसके लिए हम लोग यहाँ से के साई को लेके जा रहे हैं। आप लोग चाहे तो ऐसे अग्रवाल को भी ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो ऐसे रोमारियो शर्मा, एस मंडल और ऐसे राहुल हजारिका हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से ज़्यादातर पब्लिक बी शाइकिया को लेके आ रही है, आप लोग भी लेके जा सकते हो। बैटिंग के साथ साथ ऐसे ओवर्स वगैरह भी करवा लेते हैं, लेकिन मैं इनके ऊपर रिस्क ले रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन में, ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे सिद्धार्थ बरुआ, ए शैन गुप्ता और यहाँ से बी लहकर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर भी मैंने यहाँ से ए सिंधु के ऊपर रिस्क लिया है, लेकिन आप लोग चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हो। तीनों ही प्लेयर्स को आप लोग ऐसे ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। स्मॉल लीग के लिए अभी के लिए मैं इनको ड्रॉप करके जा रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन में ऐसे डी रब्बा, आर आलम, यहाँ से एच डेका। देखो एच डेका ने लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली, इससे पहले दो मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, लेकिन ओवर्स पूरी करवा रहा था, तो इसके लिए मैंने यहाँ से इनको लिया हुआ है। बाकी यहाँ से प्रीति श्री मेरी टीम के अंदर, मैंने आपको पहले बताया कि ये बंदा मेरी टीम के अंदर डेफिनेटली रहेगा। बाकी और किसी प्लेयर को अगर लेना है तो यहाँ से के के शर्मा वगैरह को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम की बात करूँ तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी, लेकिन इससे पहले आपको बता दूँ कि कैप्टन की सेफ चॉइस जो है वो है यहाँ से ए शैन गुप्ता। सेफ पिक है यहाँ से करीबन थर्टी सेवन परसेंटेज लोगों के कैप्टन है, तो आप लोग सेफ जाना चाहो तो इनको कैप्टन कर सकते हो। लेकिन मेरी चॉइस की बात करो तो भाई थोड़ी सी हटके और थोड़ी सी रिस्की चॉइस रहेगी। कैप्टन की बात करो तो ऐसे डी रभा और वाइस कैप्टन ऐसे आर आलम हमारी टीम के अंदर रहेंगे। सेफ पिक मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए। रिस्क लेना चाहो तो किन के ऊपर ले सकते हो, तो ऐसे राहुल हजारिका के ऊपर ले सकते हो, क्योंकि वो कंटिन्यूसली ऐसे फिफ्टी के आसपास स्कोर करते हुए आ रहे हैं, तो इनके ऊपर आप रिस्क ले सकते हो। और मेरी मानो तो ऐसे ग्रैंड लीग में एक ऐसी टीम के अंदर तीस तीस रे के ऊपर भी भरोसा कर सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम इस तरह से रहेगी। याद रहे कि डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइन आपके बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी। लेकिन एक बात जरूर याद रखिएगा कि हम जो टीम यहाँ से शेयर करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग उसी टीम से खेलें। आप अपने अकॉर्डिंग, अपने गट फीलिंग के अनुसार और अपनी दिल की भी सुनिएगा, कुछ चेंजेस वगैरह करना चाहो वीडियो को अच्छे से देखो और तभी आप अपने अकॉर्डिंग चेंजेस भी कर सकते हो। तो बाकी अभी के लिए इतना ही। बाकी वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, साथ ही में यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।